हेलो दोस्तों, मैं हूं Tushar Sahu and welcome to my channel. दोस्तों आज आपके लिए एकदम लेटेस्ट वीडियो लेकर आया हूं। हमारे पास में Old Maruti Suzuki Wagonr car है और इस गाड़ी के अंदर अभी लेटेस्ट ऐसे इंस्टॉल की गई हैं जिससे इस गाड़ी को एकदम नया जैसा बनाया गया है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल इस गाड़ी के क्रोम किट कॉम्बो पैक की बात करेंगे तो यहाँ पर देखिए हेडलाइट का क्रोम यहाँ पर सिल्वर कलर का इंस्टॉल किया गया है न्यू लुक के साथ में, और जो ओल्ड वैगनार है उस पर बहुत अट्रैक्टिव ये लगता है। तो यहाँ हेडलाइट आप देख सकते हैं, दोनों हेडलाइट में इसका इंस्टॉलेशन किया गया है। इसके अलावा हम लोग बात करें तो फ्रंट जो ग्रिल है अपर और लोअर वो भी इंस्टॉल की गई है। तो यहाँ से आप लुक देख सकते हैं, ये क्रोम किट इंस्टॉल होने के बाद में कितनी प्यारी गाड़ी लग रही है। यहाँ आप देखिए फॉग लैम्प क्रोम भी आपको कॉम्बो पैक के अंदर मिल जाता है, जिसमें ये सारे क्रोम एलिमेंट्स आते हैं। Front Grill आपको अलग से लेनी होती है, ये क्रोम किट कॉम्बो पैक में नहीं आता है। तो यहाँ देखिए फ्रंट जो ग्रिल है काफ़ी अट्रैक्टिव है, प्रॉपर है और वैगनार गाड़ी के लिए ही बनी हुई है। तो इसका इंस्टॉलेशन यहाँ पर फ्रंट साइड से भी कर दिया गया है। ओल्ड वैगनार आपके पास में है और उसको थोड़ा न्यू लुक देना चाहते हैं तो आप ये एसेसरीज़ का इस्तेमाल बिल्कुल कर सकते हैं। तो फ्रंट साइड से अभी आप लुक देखिए, यहाँ पर जो लोअर ग्रिल है वो भी इंस्टॉल की गई है, जो कि क्रोम फिनिशिंग के साथ में है और काफ़ी लुकिंग वाइज बढ़िया है। तो आप भी इस तरीके का क्रोम किट कॉम्बो पैक ले सकते हैं। तो फ्रंट साइड से देखिए दोनों अपर लोअर ग्रिल लग गई हैं, फॉग लैम्प क्रोम और हेडलाइट क्रोम यहाँ पर इंस्टॉल हो गया। तो फ्रंट साइड से इस गाड़ी का जो लुक है वो एकदम चेंज हो गया है। तो ये चीज़ आपको यदि चाहिए भाई तो बिल्कुल आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, इसे हम आपको होम डिलीवर करवा देंगे। चलिए इसके अलावा और भी चीज़ें इसके अंदर डाली गई हैं जिसका मैं आपको भी बताने वाला हूँ। तो देखते हैं इसके साइड व्यू को। यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे सिल्वर कलर के व्हील कैप्स जो कि प्रॉपर वैगनार के हैं। लुक वाइज बढ़िया है, वाइट कलर की गाड़ी पे सिल्वर कलर के व्हील कैप काफ़ी अट्रैक्टिव लगते हैं। डिज़ाइन देखिए एकदम न्यू पैटर्न का है और प्रॉपर इंस्टॉलेशन यहाँ पर किया गया है। तो आपकी वैगनार गाड़ी के में स्टील व्हील है तो उस तरीके के व्हील कैप्स आप डाल सकते हैं। ये ब्लैक कलर में भी मिल जाता है, लेकिन वाइट कलर की गाड़ी पे ये सिल्वर कलर अट्रैक्टिव लगता है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं इसका साइड व्यू जिसमें इसे इंस्टॉल किया गया है। साइड मिरर क्रोम भी आपको मिल जाता है जो कि यहाँ पर लगाया गया है, साइड इंडिकेटर वाला जो क्रोम है। इसके अलावा हम लोग बात करें तो यहाँ देखिए लोअर गार्निश यहाँ पर इंस्टॉल की गई है। ये जो है फोर डोर्स की मिलती है, इसे लोअर गार्निश कहा जाता है, विंडो के पास में इंस्टॉल होती है। इसके अलावा यहाँ हम बात करें तो ये देखिए काफ़ी बढ़िया है, एकदम बढ़िया आपको मिल जाता है डोर गार्ड और फिंगर गार्ड भी उसके साथ में आता है। नीचे में देखिए साइड क्लैडिंग लगाई गई वैगनार की प्रॉपर वाली ब्लैक कलर की, जो डोर को प्रोटेक्ट करके रखती है। लुकिंग वाइज बढ़िया है। यहाँ आप देखेंगे तो चारों ही डोर में ये डोर हैंडल क्रोम लगाया गया है और उसके साथ में फिंगर गार्ड भी आपको मिल रहा है। तो ये सारी चीज़ें भाई मिल जाती है आपको। बैक साइड में देखेंगे जो है टेल लाइट है उसमें भी क्रोम का इंस्टॉलेशन किया गया है। तो देखिए टेल लाइट क्रोम आपको इस तरीके से मिल जाता है दोनों ही साइड का। तो आप इसे प्रेफर कर सकते हैं भाई, लुकिंग वाइज ये बहुत बढ़िया एसेसरीज़ है जिससे गाड़ी का लुक बहुत चेंज हो जाता है। कॉर्नर बम्पर गार्ड यहाँ देखेंगे तो ब्लैक कलर के यहाँ पर इंस्टॉल किए गए हैं और ये साइड कॉर्नर से जो डैमेज से प्रोटेक्शन आपको देते हैं। इसके अलावा हम बात करेंगे तो इस गाड़ी का आपको देखने को मिलेगा एबीएस क्वालिटी का रूफ रेल जो कि ब्लैक एंड सिल्वर कॉम्बिनेशन का यहाँ पर इंस्टॉल किया गया है। और इसमें अभी chrome line door visor install होने वाले हैं जिसका भी मैं रिव्यू आपको दूंगा। तो यहाँ ऊपर में देखिए ये जो है black and silver roof rail, तो ये देखिए एक्सटीरियर ऐसे इंस्टॉल होने के बाद में इसका लुक बहुत बेहतरीन हो गया। इंटीरियर की बात करें तो ब्लैक एंड सिल्वर कॉम्बिनेशन के सीट कवर्स डले हुए हैं। और सबसे अच्छी बात है इसमें इंस्टॉल किया गया है भाई वुडन आर्मरेस्ट जो कि वुडन से बना हुआ है। इसमें आप देख सकते हैं हैंड रेस्ट के लिए काफ़ी बढ़िया स्पेस है, प्रॉपर फिटमेंट है और पीछे में बॉटल होल्डर और मोबाइल पाउच आपको मिल जाता है जो कि इससे और बेहतरीन बनाता है। हैंड ब्रेक लगाने में कोई प्रॉब्लम नहीं जाती है। अभी वीडियो को आखिरी तक देखिएगा, इसका इंस्टॉलेशन भी बताऊंगा आपको मैं कि किस तरीके से इसको इंस्टॉल किया जाता है। और यदि आपको ये हैंड रेस्ट चाहिए तो बिल्कुल इसके लिए भी आप मुझसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, इसे हम आपको होम डिलीवर करा देंगे। बैक साइड में देखेंगे तो नीचे में मैटिंग डली हुई है जो कि ब्लैक कलर की है। ये हैंड रेस्ट में बॉटल होल्डर, मोबाइल पाउच रखने का ऑप्शन मिल जाता है और इसे इस किसी स्क्रू वगैरह से टाइट करने की ज़रूरत नहीं होती, सिंपली हैंड ब्रेक के पास में ले आकर रखना होता है और ये वहाँ पर जाके फिक्स हो जाता है। तो अब इसका इंस्टॉलेशन आपको बताऊंगा किस तरीके से आप इसे परचेस करके इंस्टॉल खुद ही कर सकते हैं। अब आगे बढ़ेंगे और इस गाड़ी के बैक साइड में बहुत बढ़िया वर्क किया गया है, वो है ये क्रोम लाइनिंग बैक डिक्की के पास में लगाई गई है, जिससे बैक साइड का जो लुक है और भी बढ़िया आपको देखने को मिलेगा। तो ये पूरा यू शेप में इंस्टॉल किया गया है। ये देखिए कि जो क्रोम लाइन है यहाँ पर बैक साइड में, और ये पूरा रोल आता है तो आप भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये रोल को कट करके फिर इंस्टॉलेशन किया जाता है, जिसका अभी हम लोग बैक साइड में कर रहे हैं। तो ये आप भी अपनी गाड़ी को अट्रैक्टिव बनाने के लिए कर सकते हैं। तो बैक साइड में देखिए फुल डिक्की क्रोम यहाँ पर इस तरीके से इंस्टॉल कर दी गई है और यहाँ से आप देखिए इसकी कटिंग हो जाएगी और फिर ये जो सिल्वर कलर की इसके ऊपर में कवर लगा हुआ है उसे निकाल दिया जाएगा। तो ब्लू कलर कवर निकालने के बाद में इसका जो लुक आएगा वो बहुत बेहतरीन आएगा। तो देखिए बैक साइड की जो डिक्की पट्टी है हम लोगों ने लगाई है, बहुत बढ़िया लग रही है। यहाँ से आप देख सकते हैं सिल्वर कलर की है और बैक साइड का जो लुक है और भी बेहतरीन बना देती है। तो आप भी इस तरीके की ये डिक्की पट्टी अपनी गाड़ी के लिए प्रेफर कर सकते हैं।
तो एक्सटीरियर में आपने देखा क्रोम किट कॉम्बो पैक तो लगा ही दिया है, साथ में अब जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो इस गाड़ी के लेटेस्ट हैं डोर वाइज़र, जो कि क्रोम लाइनिंग वाले, यहाँ देखिए ब्लैक कलर के इंस्टॉल किए गए हैं और इसके इंस्टॉलेशन होने के बाद में गाड़ी अब देखिए एकदम नई जैसी बन गई है। तो यहाँ ब्लैक कलर का एबीएस डोर वाइज़र है जिसमें इंस्टॉल किया गया है भाई ये क्रोम लाइनिंग। तो ये क्रोम लाइनिंग डोर वाइज़र आपको मिल जाते हैं वैगनार गाड़ी के लिए, ओल्ड वाली की बात कर रहा हूँ, न्यू वाली के लिए तो मिलते ही है। तो यहाँ पर देखिए इंस्टॉल होने के बाद में लुक कितना बढ़िया है। चलिए अभी आपको मैं बताता हूँ कि इस गाड़ी का जो वुडन हैंड हैंडरेस्ट है उसको कैसे इंस्टॉलेशन किया जाता है और वो किस तरीके का दिखता है। यहाँ हम व्हील कैप देख सकते हैं, चारों ही टायर्स में व्हील कैप्स डाले गए हैं जो कि सिल्वर कलर के हैं, काफ़ी अट्रैक्टिव भी है। चलिए अब हम लोग बात करें गाड़ी के इंटीरियर की, तो उसमें आप देखिएगा ये वुडन से बना हुआ आर्मरेस्ट है, सुजुकी का लोगो इसमें आपको मिल जाता है और आप देखेंगे प्रॉपर फिटमेंट के साथ में आता है। इसे इंस्टॉल करने के लिए किसी स्क्रू वगैरह की ज़रूरत नहीं होती, सिंपली हैंड ब्रेक के पास में ले जाके रखना होता है। प्रॉपर डिज़ाइन है इसलिए प्रॉपर फिटमेंट के साथ में आता है। ये लेदर फिनिशिंग के साथ में आता है, लेदर इसके ऊपर कवरिंग की गई है, वुडन से बना हुआ है और इसकी जो स्पेसिफिकेशन है वो आपको बताता हूँ। तो यहाँ देखिए हैंड ब्रेक के पास में सिर्फ ले आके रखना है। यहाँ पर एक छोटा सा बूट स्पेस है जिसमें आप अपना मोबाइल फ़ोन की रिंग, वॉलेट, कॉइन्स वगैरह रख सकते हैं। पीछे में बॉटल होल्डर का सपोर्ट जिसमें बॉटल कैरी करके रख सकते हैं और बैक साइड में एक मोबाइल पाउच का होल्डर दिया गया है। तो देखिए ये जो दोनों आपको देखने को मिल रहे हैं सीट बेल्ट के लॉक, इसके पास में इस तरीके से आपको ले जाके सिर्फ रखना होता है क्योंकि प्रॉपर बनाया गया है तो ये यहाँ पर जाके फिक्स हो जाता है। और आप यदि लॉन्ग जर्नी कर रहे हैं तो ये बहुत यूज़फुल एसेसरीज़ है आपकी वैगनार गाड़ी के लिए, तो उसको आप बिल्कुल आप प्रेफर कर सकते हैं। और इसे ऑर्डर करने के लिए कुछ नहीं करना है, सिर्फ सिंपली डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप नंबर मैंने शेयर किया है, उस पर जाके आपको एक मैसेज टाइप करना है, आपको सारी डिटेल वहाँ पर मिल जाएगी व्हाट्सएप में। यहाँ आप देखिए जो हैंड है उसको आप इजीली इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, होल्ड कर सकते हैं आप यहाँ पर। गियर नॉब भी आप यहाँ पर जो है लगा सकते हैं इस तरीके से। और साथ में मैं आपको बताऊँ तो इसमें जो हैंड ब्रेक है देखिए इसे लगाने में भी कोई परेशानी नहीं जा रही, हिल नहीं रहा है ये, तो ये प्रॉपर है, चीज़ है, अच्छी है, क्वालिटी प्रोडक्ट है, आपको ये मिल जाता है। इसके अलावा हम लोग बात करें तो सीटों को आगे पीछे करने में भी कोई दिक्कत नहीं है, गाड़ी आप चलाएंगे तो ये आवाज़ भी नहीं करेगा। बढ़िया चीज़ है, कभी भी आप इसको अनइंस्टॉल कर सकते हैं, फिर से री इंस्टॉल कर सकते हैं। पीछे में आप देखिएगा तो पैसेंजर को बैठने में भी कोई परेशानी नहीं जाएगी। इस तरीके से मोबाइल पाउच मिल जाता है जिसमें आप मोबाइल फ़ोन को कैरी रख करके रख सकते हैं और लुकिंग वाइज बढ़िया है। बॉटल की बात करें तो देखिए एक बॉटल को भी इस तरीके से आप कैरी कर सकते हैं। तो ऑल इन वन ये वुडन आर्मरेस्ट है जिसमें आपको सारा चीज़ मिल जाता है और लुकिंग वाइज ये बहुत बढ़िया भी लगता है और यूज़फुल भी है आपकी वैगनार गाड़ी के लिए। ये हमारे पास में सभी कार्स के लिए अवेलेबल होता है, तो यदि आपके पास में कोई दूसरी भी गाड़ी है तो उसके लिए भी आप हमसे बात कर सकते हैं और ऑर्डर कर सकते हैं। तो ये जो चीज़ें है भाई वैगनार गाड़ी के लिए काफ़ी बढ़िया है। आपके पास में ओल्ड वैगनार है, पुरानी होगी, उसको नया करना है तो ये कुछ एसेसरीज डाल के आप उसको एकदम नया जैसा बना सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर जो बूट स्पेस है, इसमें इस तरीके से आप यूज़ कर सकते हैं, जिसमें मोबाइल फ़ोन, कार्ड्स, कॉइन्स वगैरह आप डाल के या फिर मोबाइल फ़ोन डाल के इसमें चार्जिंग पे भी लगा सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताएगा और भाई चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं ऐसे नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।
Coming like a Hellcat.